Multan ने मैच जीत लिया, अब होगा पेशावर वर्सेस Multan का Qualifier 1। अगर बात करें क्वेटा ग्लैडिएटर की, जितनी खतरनाक टीम लग रही थी उतनी ही बुरी टीम ये हो चुकी हुई है रदरफोर्ड के जाने से। और सबसे बड़ा मसला है राइली रूसो का आउट ऑफ फॉर्म होना। उनका फॉर्म में आना बड़ा जरूरी होगा एलिमिनेटर 1 से पहले, क्योंकि अगर वो फॉर्म में नहीं आई तो क्वेटा बाहर हो सकती है। बात करें आज के मैच की तो Multan सुल्तान ने शानदार किस्म की विक्ट्री हासिल की। अब मैं आपको बता देता हूं प्लेऑफ के शेड्यूल का। सबसे पहला मैच जो होगा वो होगा पेशावर ज़ल्मी वर्सेस Multan सुल्तान का Qualifier 1। इसके बाद एलिमिनेटर होगा जिसके अंदर इस्लामाबाद वर्सेस क्वेटा का मैच होगा। इसी के साथ साथ अगर बात करें तो आपने गौर से इस बात को सुनना है, PSL 8 के अंदर लाहौर और Multan ने टॉप किया था ग्रुप स्टेज से। लाहौर ने Multan को दोनों ग्रुप स्टेजेस के मैचेस हराए थे और Qualifier जो 1 था वो Multan के हाथों हार गया था। उसके बाद अगला मैच जीत के फाइनल के अंदर Multan के साथ मैच पड़ा और लाहौर ने Multan को फाइनल के अंदर हरा दिया। PSL 9 के अंदर Multan और पेशावर ने किया ग्रुप स्टेज से टॉप। पेशावर ज़ल्मी ने Multan सुल्तान को दोनों दोनों मैचेस जो ग्रुप स्टेजेस के थे वो हराए। अब इनका मैच होना है Qualifier का। अगर पेशावर ज़ल्मी Qualifier हारती है उसके बाद वो फाइनल में चली जाती है तो इसका मतलब ये होगा कि फिर पेशावर ज़ल्मी Multan सुल्तान को फाइनल हरा सकती है। तो चीजें रिपीट हो रही हैं। कहने का मकसद ये था कि ये पहले भी हुआ हुआ है, ये दोबारा होता नजर आ रहा है। इस मैच की अगर बात करें तो Rizwan ने शानदार किस्म की बल्लेबाजी की, जॉनसन चार्ल्स ने अच्छी बल्लेबाजी की और इनका स्टार्ट बड़ा अच्छा हुआ, बॉलिंग बड़ी अच्छी की। उसामा मीर हाईएस्ट विकेट टेकर बने हुए, डेविड विली ने अच्छी जिसको कहते हैं ना बॉलिंग की है, अब्बास अफरीदी, मोहम्मद अली, सारे के सारे जो उनके लोकल टैलेंट है वो तो शानदार किस्म का टैलेंट इन्होंने रखा हुआ है। क्वेटा ग्लैडिएटर का वो चार्म खत्म होता दिख रहा है। रदरफोर्ड जब से इस टीम से गए हैं वापस अपने पर्सनल मैटर्स की वजह से, इनकी बैटिंग के अंदर वो डेप्थ डेप्थ नजर नहीं आ रही और राइली रूसो का आउट ऑफ फॉर्म होना बहुत बड़ा कंसर्न बन चुका हुआ है क्वेटा के लिए, क्योंकि ये डिपेंड कर रहे हैं जेसन और सऊद शकील के ऊपर और नाफे के ऊपर, और नाफे भी अपनी परफॉर्मेंस से ज्यादा इंप्रेस कर नहीं पा रहा, सिर्फ 1.50 है, उसके बाद से वो भी चला नहीं है, कोई शानदार किस्म की परफॉर्मेंस करके नहीं दिखाई। तो राइली रूसो का फॉर्म में आना बड़ा ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जो इस्लामाबाद की टीम है ना वो हाई, उनके पास बैटिंग में सारे स्टार पावर्स हैं और सारे के सारे शानदार किस्म के बल्लेबाज हैं, बैटिंग करना जानते हैं, लेकिन इनकी टीम के अंदर इतनी वो फायर पावर है तो सही, लेकिन वो एग्जीक्यूट नहीं हो पा रही। बहुत बड़ा मसला बना हुआ है क्वेटा के लिए। अब देखते हैं क्वेटा कैसे कमबैक करेगी। अलबत्ता Multan वर्सेस पेशावर का मैच होने जा रहा है और बड़ा मजेदार ये मैच होगा Qualifier 1। I hope के प्लेऑफ के अंदर तो कराची का स्टेडियम भर जाए, क्योंकि आपके सामने है कि जितने ही मैचेस कराची के अंदर हुए अभी तक एक मैच में भी स्टेडियम फुल नहीं हुआ और अब तो खीर ही होगी है, बंदे आते ही नहीं है, खाली स्टेडियम होता है। मैं पीसीबी को क्या बोलूं कि पीसीबी ने क्या सोच के इधर मैचेस रखे थे, इससे बेहतर रावलपिंडी के अंदर ही मैचेस रखते थे, लोग कम से कम इंजॉय तो करते, फुल हाउस होता, मजा तो होता देखने का।